दोस्तों, बिहार सरकार द्वारा dhan adhiprapti के लिए ऑनलाइन आवेदन की जो प्रक्रिया है शुरू कर दी गई है। dhan adhiprapti का मतलब ये होता है, आप चाहते हैं अपने धान को सरकारी दरों में बेचना तो इसके लिए आपको ऑनलाइन अप्लाई करना होता है। ऑनलाइन अप्लाई करने के बाद आपकी जो धान होती है ये pacs के माध्यम से सरकार के पास जाती है और सरकार इसकी काफ़ी अच्छी खासी राशि देती है। यही धान अगर आप किसी व्यापारी के माध्यम से बेचते हैं तो इसकी राशि बहुत ही कम मिलती है और उससे अच्छी खासी राशि सरकार आपको देती है अगर आप सरकार से बेचते हैं तो। तो इसके लिए सबसे पहले आप सभी को ऑनलाइन अप्लाई करना होता है। अप्लाई करने के बाद pacs के पास इसकी डिटेल जाती है कि किस किसान ने रजिस्ट्रेशन किया है, उनके पास कितना धान है, वो आपके पास आते हैं और आप उनसे धान को अपना बेचते हैं और इसमें अच्छी खासी राशि आपको मिलती है। तो आइए जानते हैं इसके लिए आप कैसे ऑनलाइन अप्लाई करेंगे। पूरी स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस इस वीडियो में बताएंगे, जिससे आपको कहीं भी कोई परेशानी नहीं होगी ऑनलाइन अप्लाई करने में। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ इसे एक लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलें, ताकि इस प्रकार की लगातार वीडियो आप तक मिलती रहेगी। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चाहते हैं इस प्रकार लगातार सरकारी योजना से जुड़ी हर अपडेट आप तक मिले तो आप हमारे साथ Whatsapp Channel से ज्वाइन करिए और टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन करिए, जहां पर सारी अपडेट मिलती है। क्योंकि बहुत सारे टॉपिक पे वीडियो नहीं आ पाते, नोटिफिकेशन हम आपको शेयर नहीं कर पाते, उन तमाम जानकारी को हम वहां शेयर कर देते हैं, जिससे आपको लाभ आसानी से मिल पाएंगे। चलते हैं अपने स्क्रीन पर और सारी जानकारी स्टेप बाय स्टेप बताते हैं।
dhan adhiprapti के लिए ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आपको आना होगा online update S T M dot in के Website पे, जिसका लिंक डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं। इस Website पे आएंगे तो इससे जुड़ी आपको पूरी जानकारी ओवरऑल आपको समझ में आ जाएगी कि इसमें आवेदन कौन कर सकते हैं, साथ ही साथ क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे और कैसे अप्लाई करेंगे। देखिए, थोड़ा सा आपको हम डिटेल में बता देते हैं कि इसमें आवेदन करने के लिए रैयत और गैर रैयत दोनों प्रकार के किसान आवेदन कर सकते हैं। मतलब जिनके नाम से जमीन है, जिनके पास खुद का जमीन है वो भी आवेदन करेंगे, जिनके पास खुद का जमीन नहीं है वो किसी अन्य लोगों का खेत जोतते हैं वो आवेदन कर सकते हैं। लेकिन यही इसमें अंतर ये होता है कि जो रैयत किसान होंगे जिनके पास खुद का जमीन होगा वो अढ़ाई सौ क्विंटल के लिए अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन जिनके पास खुद का जमीन नहीं है, दूसरे का जमीन जोतते हैं तो आप सौ क्विंटल तक ही धान बेच सकते हैं। इसके लिए किसान पंजीकरण, आपके पासबुक और आपके जो जमीन से जुड़ा रसीद है वो आपकी चाहिए चाहिए जो कि रैयत के लिए है। और यहाँ पर देखेंगे गैर रैयत के लिए किसान रजिस्ट्रेशन, पासबुक और घोषणा पत्र आपको देने पड़ेंगे। और यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन करने के लिए किसान रजिस्ट्रेशन से जुड़ा मोबाइल नंबर चाहिए। यहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट लिंक वाले सेक्शन में आना है, ऑनलाइन अप्लाई का लिंक मिलेगा जिस पर आपको क्लिक करना है। आपके सामने खरीफ dhan adhiprapti जो कि तेईस चौबीस के लिए आवेदन करने का लिंक आपको मिलेगा। इसको लेकर बिहार सरकार खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग द्वारा भी जारी किया गया ये नोटिफिकेशन है बिहार के सभी किसान भाई बहनों के लिए है। इसमें बताया गया कि आपकी जो dhan adhiprapti जो होने वाली है जो कि तेईस चौबीस के लिए, इसके लिए आप आवेदन कर सकते हैं। और इसमें आपकी रेट बता दी गई है कि कौन से धान का क्या रेट होगी। जैसे आपके पास अगर साधारण धान होता है तो ये आपके इक्कीस सौ तिरासी रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से ये बिकेंगे। अगर आपका धान ए ग्रेड का होता है तो बाईस सौ तीन रुपया, इसे एक रुपया कम आपको PACS से नहीं लेना है। ये रेट PACS को सरकार देगी और इसी रेट में आपको बेचनी है अपने धान को। बाकी धान कब खरीदा जाएगा तो बताया गया कि उत्तर बिहार के लिए एक नवंबर 2023 से आपकी धान खरीदने की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी और दक्षिणी बिहार के लिए बात करें तो 15 नवंबर 2023 से धान खरीदने की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी, जो कि पंद्रह दो दो हज़ार चौबीस तक ये चलने वाली है। अब इस Website पर आएंगे तो यहाँ पर किसान पंजीकरण संख्या डालना होगा और उसके बाद एक ऑप्शन सर्च का मिलता है जिस पर क्लिक करें। जिन किसान भाई बहनों के पास किसान पंजीकरण संख्या नहीं है तो यहाँ पर जाकर आप किसान पंजीकरण भी कर सकते हैं। सर्च करते ही आपके सामने आपका पूरा डिटेल खुलकर आता है जो आपने किसान पंजीकरण में डाला होगा। बाकी आपको नीचे आना है, यहाँ पर बैंक का विवरण आपको देना होगा, जैसे आपकी जो बैंक का नाम है वो क्या है वो आप बताएंगे, साथ ही साथ आपका जो शाखा का नाम है वो बताएंगे और यहाँ पर बताना है कि क्या आपका बैंक खाता जो है आधार से लिंक है या नहीं है। तो लिंक होना जरूरी है, इन बातों को ध्यान रखिएगा। यहाँ पर हाँ आपको करना है। फिर नीचे आना है, dhan adhiprapti के लिए जो भी जमीन आपके पास होंगे उनका विवरण आपको देना होगा। जैसे यहाँ पर सबसे पहले आपको बताना है कि क्या आप PACS के सदस्य है, है तो यहाँ पर एस करेंगे। उसके बाद आपसे पूछा जाता है धान देने के लिए PACS या व्यापार मंडल का चयन करें, तो आप धान किस अनुसार बेचना चाहते हैं तो बेटर ये होता है कि PACS को ही चुने, क्योंकि हर पंचायत में एक PACS अध्यक्ष होते हैं, उन तक आप धान बेचने में आपको सहूलियत होगा। या व्यापार मंडल को भी आप चुन सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको ब्लॉक फिर जानी पड़ेगी, वहां जाकर आपको इन तमाम जानकारी को पता करना होगा। उसके बाद किसान का प्रकार चुनना है। हमने बताया कि दो प्रकार के किसान हैं, रैयत जिनका अपना जमीन है वो आप ये चुने, जिनके पास खुद का जमीन नहीं है आप गैर रैयत को चुन सकते हैं। जैसे अब गैर रैयत आप चुनते हैं तो आपको बताना होगा कि किस प्रकार के आप गैर रैयत है, बटीदार है या वार्षिक एवं मासिक किराए पर है या अनुबंध कृषक है, वो आप बताएंगे। यही आप यहाँ पर रैयत चुनते हैं तो फिर आपके लिए अलग ऑप्शन आ जाएंगे, इन बातों को ध्यान रखिएगा। तो अब अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं गैर रैयत के ऊपर एक डिटेल video ला दूंगा जिसमें आपको कहीं भी कोई परेशानी नहीं होगी। आपके पास ज़मीन नहीं है, दूसरे का ज़मीन जोतते हैं, कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपके लिए ज़रूर video ला दूंगा। अब यहाँ पर आपको बताना है आपके आधार कार्ड के अलावे अन्य कोई एक आपको जो है आप प्रूफ देने पड़ेंगे, वो आप PAN card, ration card, MNREGA job card या किसान क्रेडिट कार्ड है तो उसे भी दे सकते हैं, वोटर आईडी कार्ड भी दे सकते हैं। जो जो आप देना चाहे उसे आप यहाँ पर चयन करेंगे और इस प्रमाण पत्र संख्या को आप यहाँ पर बताएंगे। जैसे पैन कार्ड चुना है तो पैन कार्ड की डिटेल आपको यहाँ पर बतानी है। अब यहाँ पर देखिए राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के राजस्व अभिलेख में दर्ज सूचना के अनुसार यहाँ पर जो भी आपकी भूमि की विवरण है वो बताएंगे। जैसे यहाँ पर देखिए कंप्यूटराइज जमाबंदी संख्या जो होगा आप यहाँ से पहले चयन करेंगे और यहाँ पर उससे डालना है। अब किन्हीं को ये पता नहीं है तो यहाँ पर अपना ऑप्शन मिलता है, अपनी जमाबंदी पंजी की भाग संख्या एवं पृष्ठ संख्या पता करें, जिस पर आपको क्लिक करना है। आपके सामने ये Website खुलेगा, आपको इस Website पर रिडायरेक्ट करेगा। यहाँ पर आएंगे तो एक ऑप्शन मिलेगा जमाबंदी पंजी देखे, जिस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना जिला बताना है, किस जिला में आपकी ज़मीन है। आपकी जो भी अंचल होगा वो जिला के अनुसार खुल जाएगा, उससे आप चयन करेंगे और यहाँ पर प्रोसीड वाले विकल्प पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर हल्का बतानी है। हल्का का मतलब ये होता है कि आपका कौन सा पंचायत है, उससे आप बताएंगे। उसके बाद यहाँ से आप अपना मौजा को चयन करेंगे। अब यहाँ पर इसे जो निकालना है, जैसे आपको भाग वर्तमान और पृष्ठ संख्या चाहिए, तो ये निकालने के लिए सबसे बेटर है या तो आप अपने नाम से खोजें, रैयत का नाम से खोजें, या आपके प्लॉट के खाता नंबर अगर आपको पता है या आपको प्लॉट नंबर पता है तो उससे भी खोज सकते हैं। जैसे हमारे पास खाता नंबर है तो मैं अपना खाता नंबर यहाँ पर डालता हूँ और कैप्चा कोड मिलता है, इसको आप यहाँ पर फिल करेंगे, सर्च वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखेंगे कई सारे डिटेल आपको मिलेगा, जैसे रैयत का नाम यानी किनके नाम से ये ज़मीन है तो नाम देखने को मिलेगा। तो ऐसा भी होता है कि एक खाता नंबर से मल्टीपल लोगों का ज़मीन होता है, तो इनमें आप अपना नाम देखें, रैयत का नाम आपको मैच कर लेना है। और यहीं पर एक देखेंगे कंप्यूटराइज जमाबंदी संख्या आपको मिल जाता है, यही नंबर की आपकी आवश्यकता है, तो इसको आपको कॉपी कर लेना है और सिंपली यहाँ पर आना है और उस नंबर को पेस्ट करेंगे और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है ज़मीन का विवरण खोजे, जिस पर क्लिक करना है। आपके सामने आपका ऑटोमेटिक सारी विवरण देखने को मिलता है, आपकी कितनी ज़मीन है एकड़ में पता चलेगा और कुल संभावित धान की मात्रा आपको बताना है कि कितना धान आपको बेचना है। तो हमने आपको बताया कि अगर आप रैयत तो चुनते हैं तो अढ़ाई सौ कुंटल तक बेच सकते हैं। तो हमें अभी सौ क्विंटल ही बेचना है, तो यहाँ पर सौ हमने डाला है। बाकी आपको जितना भी बेचना हो आप अपने अनुसार अढ़ाई सौ कुंटल से नीचे रखना है या अढ़ाई सौ तक रख सकते हैं। यहाँ पर आपको घोषणा देना है, एक ऑप्शन मिलता है आगे बढ़ेगा, जिस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर नीचे देखेंगे एक कैप्चा कोड मिलेगा, जिसे फिल करेंगे, एक ऑप्शन मिलता है सुरक्षित करें, जिस पर क्लिक करना है। आपके जो नंबर है उस पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, उस ओटीपी को आप यहाँ पर फिल करेंगे, एक ऑप्शन मिलेगा फाइनल सबमिट का, जिस पर क्लिक करना है। इस प्रकार आपका रिकॉर्ड सफलतापूर्वक सबमिट होता है। ओके वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे और इसका प्रिंट निकाल कर रख लेना है।
दोस्तों अभी आपने देखा, हमने आपको डिटेल में बताया कि कैसे आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। साथ ही साथ आवेदन करने के बाद आपको क्या करनी है उसकी भी जानकारी हमने आपको बताया। वीडियो अगर आपको पसंद आ हो तो इसे लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए इस प्रकार की लगातार अपडेट के लिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।